प्रादेश की सबसे सुरक्षत कही जाने वाली हाई सिकरेडी जेल में बनकैदियों के पास एक बार फिर एंडवेट मोबाइल सिम पहुच रहे हैं इसके बावजूद भी लगातार मोबाइल और सिम कैदियों के पहुच रहे हैं जेल प्रशासन के अनुसार ईद के दूसरे दिन विबन बैरिकों की तलाशी ले गई इस दौरान ब्लॉक नमबर 4 में बन विचारदीन कैदी, इमरान, इम्तियास और सिराच के बैरिक से चाज सिम और एक मोबाइल परामद किया गया है जिसे जेल प्रशासन ने जब्द किया, इसकी साथ ही जेल प्रशासन ने वाट नमबर 3 में भी तलाशी ली जिसमें दीपक मलिक और सुनील जाट नाम के हाड़कोर अपरादी बंद है उनके पास एक एंडुएट मोबाइल और सिम बरामद हुए है जिसे लेकर जेल प्रशासन ने सवलायन स्थाने में मुकत्मा दर्श कराया है पुलिस मामले की जाच में जुटी है देखिए हाई सेक्योरिटी जेल प्रशासन की दरफ से हमें दो रिपोर्ट्स प्राप्त हुए है उनमें एक रिपोर्ट में बताया है कि हाई सेक्योरिटी जेल में जो विचरादीन कैदी है उनमें इमरान, इम्तियाज और सिराज जिस बैरिक में रह रह रहे थे ब्लॉक नमर चार में उनकी जेल परसासंद वारा तलासी ले गई थी उस तलासी के दोरान उनके पास मोबाइल और सिम मिले हैं मोबाइल लोकिया है और चार सिम उनसे बरामद हुई है इसके अलावा इसी तरीके का एक दूसरा मामला है जो दूसरा परकड़ उन्होंने दर्ज करवाया है कि विचारादीन कह दी है ब्लॉर वार्ड नमर तीन में इनका नाम है दीपक मलिक और सुनील जाट इनकी भी बैरिक के तलासी ले गई तो इनके बिस्तरों के नीचे एक सेमसंग का इंडरोइट फोन और सिम बरावद हुई जिस पर जेल प्रशासन ने हमारे पास रिपोर्ट दी है हमने मुकदमा दर्ज किया है हाई सेक्योरिडी जेल में प्रशासन ने एक और मुकदमा दर्ज कराते वे जेल में बंद कैदियो द्वारा राजकारे में बादा और जेल प्रहरियों के साथ मारपी वबत सिलूकी की रिपोर्ट भी दर्ज कराई है इस मामले को लेकर पुलिस ने तफ्तीश शुरू कर दी है वही पुलिस का मानना है कि हाई सेकुररी जेल में पहुशने वाले मूबालों तक पहुचाने वाले को लेकर जब पूस्तात की जाती है तो वह अंजान व्यक्तियों के नाम होते हैं जिसके चलते मुख्य आरोपियों तक पहुचना मुश्किल होता है ऐसे में पुलिस अब गहनता से तर्तीश में जुटी है जिससे कि इस वेशाय में ठोस कारवाही किये जा सके अब हम कोशिस कर रहे हैं कि जल्दी इसके ओपर कोई ठोस कारवाही करेंगे ऐसा नहीं है कि प्रदेश की सबसे सुरक्षित हाई सेक्यूर्टी जेल में सिम और मोबाल मिलने का या पहला मामला है इससे पहले भी कई बार जेल में बन हाटकूर कैजियों के पास सिम और मोबाल मिले हैं लेकिन आज तक इन पर कोई ठोस कारवाही नहीं हो पाई जिसके कारण जेल से ही कई बार लोगों तक फोन पहुशते हैं और वीडियो कॉलिंग और वाट्चप के जरिये कई अपरादिक गटनाएं भी सामने आई हैं ऐसे में जेल प्रशासन को जेल से होने वाले अपराद को रोपने के लिए सकती दिखानी होगी